Hello friends, welcome to Neeyati's kitchen. Neeyati's kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ, आप इसे reuse करिए या diy करिए, लेकिन ये बना बहुत ही ज़्यादा प्यारा है और बहुत ही क्यूट। इसको हमने एक प्लाजो, एक टायर और एक ड्रम की हेल्प से बनाया है, एक corner table जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में, जैसे आप देख सकते हैं। तो कैसे बनाया corner table, चलिए देख लेते हैं। तो इस diy को करने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक पुराना प्लाजो मेरे पास है, जिसका सब पार्ट बहुत ही अच्छा, पूरा कपड़ा बहुत अच्छा है, बहुत ही सुंदर भी लगता था ये प्लाजो, लेकिन इसका सेंटर वाला पोर्शन ख़राब हो गया है, थोड़ा सा घिस गया है, सिलाई भी नहीं हो सकती अब इसमें। तो आज हम इसी को यूज़ करने वाले हैं। साथ में यूज़ करने वाले हैं ये इस तरीके का ब्लू कलर का ड्रम मेरे पास पड़ा हुआ था पुराना, तो इसको भी हम इस्तेमाल करने वाले हैं। तो चलिए अब मैं आपको ये बता देती हूँ कि हमें इसको इस्तेमाल कैसे करना है। सबसे पहले आपको जो प्लाजो है और जो सेंटर वाला पार्ट है उसको कट कर लेना है और दोनों ही तरफ की जो सिलाई होती है उसको भी कट कर लेनी है। उसके बाद कुछ इस तरीके से फोल्ड कर देना है। आप देख सकते हैं जो सेंटर का पार्ट था उसको हमने साइड साइड में कर दिया है। आप video में देख के आराम से समझ सकते हैं कि मैंने क्या किया है। तो प्लाजो के और भी बहुत सारे यूजेस हैं जो आप कर सकते हैं और मैंने खुद किए भी हैं। अगर आप वो भी जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो इस तरीके से कुछ प्लाजो को फोल्ड करने के बाद हमें यहाँ पर कॉर्नर कॉर्नर पर लगा लेनी है सिलाई। तो मैं आपको सिलाई लगाकर दिखाती हूँ। सिलाई लगाने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का गोल सा कवर बन गया है। अब हम इसको सीधे से चढ़ा देंगे और हमने ड्रम का जो ढक्कन है इसको बंद कर दिया है। उसके ऊपर रख दिया है हमारा जो टायर था उसको, और एकदम सिंपली इस तरीके से चढ़ा लेंगे इसको। सिलाई की कोई ज़रूरत नहीं है, नीचे ऊपर कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है। अब एक कार्डबोर्ड मैंने डाल दिया है ताकि जो टायर है उसको थोड़ा सा स्ट्रेंथ में थोड़ा सा वो कड़क रहे और हिले डुले ना ज़्यादा। उसके बाद मैंने घर पर ही एक गोल वाले पिलो बनाए थे, उसको भी मैंने इसके अंदर अच्छे तरीके से लगा दिया है। इससे क्या होगा, जो टायर है वो थोड़ा सा कड़क हो जाएगा और हमारा टेबल एक प्रॉपरली लुक देगा। तो अब हमारे टेबल को और ब्यूटीफुल करने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक लेस, इसको मैं ग्लू गन की हेल्प से स्टिच कर लूँगी। और साथ ही में मैंने नीचे की जो एकदम नीचे वाला पोर्शन है उसको भी मैंने ग्लू गन से चिपका लिया ताकि जो हमारा कवर है वो ऊपर की तरफ खिसके नहीं। तो ये देखिए हमारा लेस लगा के बिल्कुल रेडी हो गया है। तो आप देख सकते हैं हमारा टेबल जो है वो बिल्कुल तैयार है। अब आप इसको कॉर्नर पे, साइड पर, कहीं पर भी रख सकते हैं और इसके ऊपर डेकोरेटिव पीस या फिर प्लांटर रख के इसको डेकोरेट कर सकते हैं आपके किसी भी एरिया को। मैंने इसे बनाया था अपने ये दो जो सोफ़ा के बीच में मेरी स्पेस थी उसके लिए, और उसके बीच में मैंने रख के इसके ऊपर मैंने एक प्लांटर रख दिया है स्नेक प्लांट का। जैसा मैंने सोचा था यह बिल्कुल वैसे ही निकल के आया है। इसका लुक मुझे बहुत पसंद आया है। आपको मेरा ये आइडिया कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर मेरा ये video आपको पसंद आया हो और आप ऐसे ही और भी video देखना चाहते हो तो प्लीज़ मेरे video को ढेर सारा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। Thank you for watching, see you in the next video, bye bye.